हेलो दोस्तों, स्वागत आपका एक बार फिर से नई वीडियो के प्रेडिक्शन के साथ। तो आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है इंडिया वर्सेस श्रीलंका के बीच में जो सेकंड odi match खेले जाने वाला है उसके बारे में फुल डिटेल में एनालाइज करने वाला हूं। हर एक प्लेयर का अपडेट कि कौन से प्लेयर को आपको ग्रैंड लीग में रखना है, कौन से प्लेयर को स्मॉल लीग में, कौन से प्लेयर को मिनी जीएल में। तो वीडियो के एंड में मैं आपको छह ग्रैंड लीग टीमें प्लस में एक स्मॉल लीग टीम प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके कर ले ताकि लगातार अपडेट आपको इस चैनल से प्रोवाइड होती रहे। फाइनल टीम आपको telegram channel पे प्रोवाइड कर दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक दिया हुआ है, तो फटाफट से telegram channel जरूर ज्वाइन करें। अगर telegram channel में ज्वाइन करने में आपको प्रॉब्लम आ रही है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें कि telegram channel ज्वाइन नहीं हो रहा, तो मैं आपको अपडेट आपकी सोल्व कर दूंगा। तो कल के मैच में भी मैं आपको बता दूं, इंडिया वर्सेस श्रीलंका का जो पहला मुकाबला हुआ था उसमें भी हमने नॉन कटिंग विन किया है, अल्ट्रा क्लीनशिप के साथ हम यहाँ पर मैच को वोन कर, करके गए थे। तो आज का मैच भी हम अल्ट्रा क्लीनशिप करने वाले हैं। तो एक बार यहाँ पर प्लेइंग इलेवन जाँच लेते हैं और यहाँ पर प्लेयरों का स्टेटस देख लेते हैं भाई इस पिच पर कि क्या किस प्रकार का परफॉर्मेंस होता है। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो हम आ चुके हैं यहाँ पर जो आज की जो हम पिच रहने वाली है, तो मैं आपको बैक टू बैक यहाँ पर दिखा देता हूँ। लाइनअप का आपको पता है कि लगभग वही प्लेयर आपको इस मैच में भी खेलते हुए नजर आएंगे। अगर कोई थोड़ा बहुत चेंजमेंट होगा तो वो हम आपको फाइनल टीम में अपडेट करवा दूंगा। तो यहाँ से अगर मैं बात करूँ इंडिया वर्सेस श्रीलंका की सेकंड odi match बारह जनवरी दो हज़ार तेईस को डेढ़ पी एम में यहाँ पर मुकाबला खेले जाने, जाने वाला है ईडन गार्डन कोलकाता में। पिच रिपोर्ट की बात करूँ, टोटल यहाँ पर जो मैचेज खेले गए हैं यहाँ पर उनतीस मैचेज खेले गए हैं और जो यहाँ पर पहले बैटिंग करती है उसने अठारह मैच वॉन किए हैं। सेकंड मतलब चेस करने वाली टीम यहाँ पर ग्यारह मुकाबले विन किए हैं, टाई यहाँ पर जीरो रहा है। अगर यहाँ पर एवरेज स्कोर की बात करूँ तो यहाँ पर एवरेज स्कोर फर्स्ट इनिंग का दो सौ सत्तावन के करीब यहाँ पर बनते हैं। हाईएस्ट स्कोर जो यहाँ पर बनाए थे इंडिया की टीम ने बनाए थे चार सौ चार रन पाँच विकेट के नुकसान पर, और लोएस्ट स्कोर भी यहाँ पर इंडिया की टीम ने बनाए थे एक सौ बीस रन दस विकेट के नुकसान पर। तो यहाँ पर स्कोरिंग पैटर्न आप देख सकते हो। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ मोस्ट रन जो इस पिच पर बनाए हुए हैं तो यहाँ पर विराट कोहली की बात करूँ छः मैचों में तीन सौ छब्बीस रन, बेस्ट यहाँ पर एक सौ सात रन यहाँ पर बनाए थे। रोहित शर्मा ने दो मैचों दो मैच ही इस पिच पर खेले हैं और दो सौ इकहत्तर रन यहाँ पर बनाए हैं, बेस्ट यहाँ पर दो सौ चौंसठ रन की आबाद यहाँ पर पारी खेली थी। तो यहाँ पर मैं अगर नीचे बात करूँ मैच डेट की तो यहाँ पर मैं आपको बैक टू बैक मैचेस दिखा देता हूँ जो इस पिच पर खेले गए हैं। तो यहाँ पर इंडिया वर्सेज ऑस्ट्रेलिया का जो नंबर एक का मैच खेला गया था, यहाँ पर जो मैच को विन किया था यहाँ पर पचास रन से इंडिया की टीम ने मैच को वॉन कर लिया था। और यहाँ पर सेकंड मैच की बात करूँ इंग्लैंड के साथ यहाँ पर मुकाबला हुआ था और यहाँ पर इंग्लैंड की टीम ने मैच को विन किया था। तेरह ते, नंबर तीन का मुकाबला की बात करूँ तो यहाँ पर वही मैच जो इंडिया वर्सेस श्रीलंका का हुआ था, जिसमें यहाँ पर इंडिया की टीम ने जो यहाँ पर जो रन बनाए थे एक सौ तिरपन रन से यहाँ पर मुकाबले को विन किया था। और।
तो यहाँ पर इंडिया की टीम ने एक सौ तिरपन रन से यहाँ पर मैच को वोन किया था और यो वो ये वही मैच है जिसमें रोहित शर्मा ने दो रन यहाँ पर बनाए थे। और यहाँ पर नंबर चार के मैच की बात करूँ तो यहाँ पर पाकिस्तान वर्सेस इंडिया का भी मैच हो चुका है, जिसमें पाकिस्तान की टीम ने मैच को विन किया था 2013 में। और यहाँ पर इंडिया इंग्लैंड का भी मैच हुआ है, जिसमें इंडिया की टीम ने वोन कर लिया है, जिम्बाब्वे, केन्या, ठीक है। और यहाँ पर नीदरलैंड, आयरलैंड का भी मैच हुआ है और साउथ अफ्रीका, आयरलैंड का भी मैच हुआ है। तो काफ़ी सारे श्रीलंका और इंडिया का एक मैच और हुआ है दो हज़ार नौ में, जिसने, जिसमें इंडिया की टीम ने मैच को विन कर लिया है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं मैच की तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो दबदबा रहता है वो इंडिया की टीम का रहता है। तो मैं आपको सीधे यहाँ पर जो मेरी सिक्स ग्रैंड लीग टीम है वो आपको मैं बैक टू बैक दिखा देता हूँ। आप इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर लगा सकते हो कि मैच किस प्रकार के यहाँ पर रहने वाले हैं और कितना स्कोरिंग यहाँ पर रहने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक ही मैच में चार सौ चार रन है, तो यहाँ पर लगभग ढाई सौ के करीब यहाँ पर एवरेज रहती है रनों की। तो मैं आपको सीधे Dream11 में ले चलता हूँ, दिखाता हूँ आज की प्लेइंग इलेवन। तो यहाँ पर आप जो रहने वाली प्लेइंग इलेवन वो तो आपको पता है कि यहाँ पर कुशाल मेंडिस ने, मैं आपको एक बार दोबारा से बता देता हूँ, रिपीट कर देता हूँ, यहाँ पर कुशाल मेंडिस बिल्कुल फ्लॉप रहे थे और यहाँ पर जो के एल राहुल ने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया था, उनसठ उनहत्तर यहाँ पर पॉइंट लिए थे। विराट कोहली का गजब का परफॉर्मेंस था शतक के साथ, रोहित शर्मा ने गजब का परफॉर्मेंस किया था, दसुन शंका ने एक सौ पिचहत्तर रन शतक के साथ यहाँ पर परफॉर्मेंस किया था और यहाँ पर पी निसलंका ने अस्सी के करीब यहाँ पर रन मारे थे। श्रेयस अय्यर थोड़े से फ्लॉप थे, सी असलंका ने भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया था, शुभमन गिल ने भी गजब का परफॉर्मेंस यहाँ पर दिया था। ऑलराउंडर में यहाँ पर जो परफॉर्मेंस ओनली धनंजय सिल्वा ने किया था, बाकी सभी प्लेयर यहाँ पर फ्लॉप रहे थे। बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ, बॉलिंग सेक्शन में लगभग सभी फ्लॉप थे, लेकिन मोहम्मद सिराज और यहाँ पर मोहम्मद सिराज ने गजब का परफॉर्मेंस किया था, रंजीता ने बाण में यहाँ पर तीन विकेट यहाँ पर लिए थे, कुछ रन यहाँ पर बना के, और उमरान मलिक का तो आपको पता है गजब का परफॉर्मेंस रहता है। तो मैं आपको back to back grand league टीमें आपको दिखा देता हूँ। आपको मैंने परफॉर्मेंस बता दिया किस टीम का क्या परफॉर्मेंस रहता है। तो यहाँ पर जो मैंने कैप्टन वॉइस कैप्टन लगाए हैं ओनली बैटिंग ऑर्डर के साथ यहाँ पर बनाए हैं, क्योंकि यहाँ पर विराट कोहली का परफॉर्मेंस भी गजब का रहता है और रोहित शर्मा का भी परफॉर्मेंस गजब का रहता है। बाकी यहाँ पर कोई भी प्लेयर है उसका परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं है, ओनली कुशाल मेंडिस की बात करूँ तो इसका परफॉर्मेंस थोड़ा ठीक ठाक है, बाकी सभी यहाँ पर फ्लॉप रहते हैं। तो यहाँ पर कैप्टन मेरा विराट कोहली रहेगा, वॉइस कैप्टनसी के लिए रोहित शर्मा, शुभमन गिल, के एल राहुल, इस प्रकार के प्रेडिक्शन के साथ जाने वाला हूँ। ये टीम मेरी नंबर एक की जीएल टीम रहने वाली है। तो आपको मैं बैक टू बैक यहाँ पर ग्रैंड लीग टीम दिखा देता हूँ, क्योंकि टाइम लंबी ज़्यादा वीडियो बन जाएगी, तो यहाँ पर आप बैक टू बैक यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर नीचे बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ, बॉलिंग सेक्शन में चार बॉलिंग सेक्शन के साथ जाने वाला हूँ नंबर एक की ग्रैंड लीग में। नंबर दो की ग्रैंड लीग की बात करूँ तो यहाँ पर पाँच बॉलिंग सेक्शन के साथ यहाँ पर जाने वाला हूँ। के एल राहुल है और यहाँ पर विराट कोहली, रोहित शर्मा और पी निसलंका, शुभमन गिल, धनंजय सिल्वा, हार्दिक पांड्या, मोहम्मद सिराज, के रंजीता और उमरान मलिक। कैप्टन यहाँ पर जो मेरे रहेंगे, कैप्टन के लिए मैं यहाँ पर जो ट्राई किया है पी निसलंका के साथ और वो पी निसलंका वॉइस कैप्टन, कैप्टनसी के लिए शुभमन गिल। तो ये मेरी नंबर दो की ग्रैंड लीग टीम रहने वाली है। नंबर तीन की ग्रैंड लीग की बात करूँ तो यहाँ पर बैक टू बैक हम ग्रैंड लीग में अच्छा खासा पैसा बना रहे हैं। तो आप भी ग्रैंड लीग टीम को अच्छी तरीके से प्रकार से खेलो और अच्छी खासी प्लेइंग इलेवन आपको मैंने बता दी और अच्छी खासी छः ग्रैंड लीग टीम आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो अभी तक आपने telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट से telegram channel ज्वाइन कर ले और अभी तक चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखे, वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो ये मेरी नंबर चार तीन की ग्रैंड लीग टीम रहने वाली है। वॉइस कैप्टन यहाँ पर शुभमन गिल कैप्टनसी के लिए दसुन शंका को यहाँ पर कैप्टनसी के लिए मैंने रखा है। ये मेरे नंबर तीन की ग्रैंड लीग टीम रहेगी। नंबर चार की ग्रैंड लीग में कैप्टन यहाँ पर के राहुल को लगाया है, वॉइस कैप्टन विराट कोहली के साथ जाने वाला हूँ। तो कुछ इस प्रकार के प्रडिक्शन के साथ नंबर चार की ग्रैंड लीग यहाँ पर क्रिएट कर दी है। नंबर पाँच की ग्रैंड लीग की बात करूँ तो यहाँ पर मैंने जो कैप्टन रखा है कुशाल मेंडिस को ट्राई किया है वॉइस कैप्टनसी के लिए। यहाँ पर विराट कोहली है, सॉरी यहाँ पर रोहित शर्मा और यहाँ पर विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, शुभमन गिल को ड्रॉप करके पी निसलंका, हार्दिक पांड्या, धनंजय सिल्वा, मोहम्मद सिराज, के रंजीता, करुणा रत्ने और उमरान मलिक। तो ये मेरी नंबर फाइव की ग्रैंड लीग टीम रहने वाली है। अगर मैं बात करूँ जो हमारी फाइनल ग्रैंड लीग की टीम रहेगी, ये थोड़ी सी रिस्की टीम है क्योंकि यहाँ पर मैंने विराट कोहली को ड्रॉप किया है, के राहुल को ड्रॉप किया है, हार्दिक पांड्या को ड्रॉप किया है और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर दसुन शंका को भी ड्रॉप कर दिया है जो पिछले मैच में शतक बनाए थे। तो यहाँ पर चार प्लेयरों के ऊपर मैं रिस्क ले रहा हूँ और यहाँ पर जो मैंने कैप्टन बनाया है श्रेयस अय्यर को यहाँ पर कैप्टनसी के, के लिए मैं देने वाला हूँ, वो इस कैप्टनसी यहाँ पर अक्षर पटेल को यहाँ पर लगाया है। तो ये मेरी नंबर सिक्स की ग्रैंड लीग टीम रहेगी। अब हम बात करते हैं स्मॉल लीग टीम की। स्मॉल लीग टीम किस प्रकार से रहेगी, ऑल फैंटेसी ऐप में आप इसको लगा सकते हो। यहाँ से मैं कुशाल मेंडिस को रखूंगा, के एल राहुल को अभी के लिए ड्रॉप करते हैं, विराट कोहली, रोहित शर्मा, दसुन शंका, पी निसलंका और यहाँ से नीचे शुभमन गिल। ठीक है, ये मेरे सेम प्लेयर हैं जो मैंने पिछली बार यहाँ पर ट्राई किए थे, बिल्कुल वही हैं। तो यहाँ पर मैंने सभी प्लेयरों को लिया था, तो अब की बार जो एक प्लेयर यहाँ पर ड्रॉप था पी निसलंका, ठीक है, इसको ड्रॉप किया हुआ था, तो अब की बार मैंने पिक कर लिया है। यहाँ से धनंजय सिल्वा, अक्षर पटेल और यहाँ पर मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज और नीचे उमरान मलिक, ये मेरे रहने वाले हैं। कैप्टनसी की बात करूं, कैप्टन मेरा जो इस टीम में रहेगा, कैप्टनसी के लिए मैं विराट कोहली के साथ जाऊंगा। वो इस कैप्टनसी के लिए आप इन दोनों में ट्राई कर लेना, या आप थोड़ा सा रिस्क लेके यहाँ पर कुशाल मेंडिस के साथ चले जाना है। लेकिन मैं जो ट्राई करने वाला हूँ यहाँ पर शुभमन गिल को रखूँगा वो इस कैप्टनसी के लिए, जो मेरी फाइनल स्मॉल लीग की टीम रहेगी। तो ये मेरी फाइनल स्मॉल लीग की टीम रहेगी और कोई अपडेट आएगी वो आपको telegram channel पर डाल दूंगा। फटाफट से telegram channel जरूर ज्वाइन करें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि लगातार अपडेट आपको इस चैनल से प्रोवाइड होते रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।